कहते हैं अक्लमंद को इशारा और अहमक को फटकारा। स्क्रीन पर एक आर्टिकल देख सकते हैं आप। इस आर्टिकल में हमारे पूर्व आर्मी चीफ नरवणे ने एक बयान दिया है और कहा है कि 16 जून को शी जिनपिंग कभी नहीं भूलेगा। और आपको बता दें 16 जून शी जिनपिंग चाइना के राष्ट्रपति का जन्मदिन भी है। आखिर मुकुंद नरवणे ने ये बात क्यों कही है? तो वहीं दूसरी तरफ भारत ने सबसे बड़ी चोट दी है अपने दुश्मनों को। जानेंगे किस तरीके से दुनिया को हक्का बक्का कर दिया है और इस वक्त भारत की इस उपलब्धि की चर्चा दुनिया भर में हो रही है। जियोपॉलिटिक्स में इस वक्त बहुत कुछ चल रहा है, जानने को आपको बहुत कुछ मिलेगा। आइए जानते हैं इन खबरों को विस्तार से। CIS news network के पिछले एपिसोड में हमने आपको बताया था कि भारत ने के फोर मिसाइल का परीक्षण कर लिया। ये साल अंत होते होते भारत अपनी ताकत फुल मोड में दिखा रहा है। स्क्रीन पर देखिए आर्टिकल जिसमें भारत ने सबमरीन से लॉन्च किया न्यूक्लियर बैलिस्टिक मिसाइल के फोर और ये बतला रहा है कि अब भारत सक्षम हो गया जमीन, आसमान, समंदर तीनों से न्यूक्लियर मिसाइल दागने में। तो भारत ने ये ठान लिया है कि ये साल भारत और भी ज़्यादा चौंकाने वाली चीज़ें दुनिया के सामने रखेगा और ऐसा ही डीआरडीओ ने किया है। डीआरडीओ ने जो किया है उसका परिणाम उसके अगले ही दिन दिखना शुरू हो गया। दरअसल स्क्रीन पर एक मैप देख रहे हैं। इस मैप में एक जगह है सूर्यलंका एयरफोर्स स्टेशन। यहाँ से भारत ने अपने आकाश मिसाइल डिफेंस सिस्टम का एक बड़ा ही अनोखा अभ्यास किया और इस अभ्यास को डीआरडीओ ने जारी कर दिया वीडियो के रूप में। स्क्रीन पर आप आर्टिकल देख सकते हैं। डीआरडीओ ने ट्वीट करके इसकी जानकारी दी। अब इसमें खासियत क्या थी जिसकी वजह से अंतर्राष्ट्रीय मीडिया में एक हड़कंप सा मचा हुआ है? तो पहली बात ये, ऐसा करने वाला देश भारत पहला है। अब भारत ने ऐसा क्या किया है? भारत के आकाश मिसाइल डिफेंस सिस्टम ने एक साथ 25 किलोमीटर रेंज के अंदर चार अलग-अलग टारगेट को मारकर गिराया है। डीआरडीओ ने जो वीडियो पब्लिश किया है उसमें स्क्रीन पर देखिए क्या होता है। एक तरफ से ये लाल रेखाएं आ रही हैं और दूसरी तरफ से ये जो है ग्रीन रेखाएं आ रही हैं। लाल रेखाएं दुश्मन को दिखला रही हैं कि चार अलग-अलग टारगेट बढ़े चले जा रहे हैं और चार टारगेट को निशाना बनाने के लिए आकाश मिसाइल डिफेंस सिस्टम से मिसाइल छूटती है और ये इसे मार गिराते हैं। ये जो लाल हरा लाइन देख रहे हैं आप, आपको लगेगा अच्छा ये लाल हरा लाइन दिखलाकर बस इसी में, तो भारत ने एक तो इसके विजुअल्स भी दिखलाए कि किस तरीके से हुआ। भारत ने दिखाया कि ये श्रीलंका एयरफोर्स स्टेशन था जहां से हमने दागा मिसाइल डिफेंस सिस्टम को इस तरीके से रखा गया और यहाँ से हमने अलग-अलग टारगेट को निशाना बनाया। इन्होंने पूरा एकदम डिटेल में इस चीज़ को विजुअल के साथ-साथ इन्होंने एक्चुअल जो तस्वीर थी, एक्चुअल वीडियो था, वो भी शेयर किया है। ये जो एक्चुअल वीडियो देख रहे हैं, इस एक्चुअल वीडियो ने बता दिया है कि किस तरीके से एक साथ भारत के आकाश मिसाइल डिफेंस सिस्टम ने चार अलग-अलग टारगेट्स को मार कर गिरा दिया है। ये भारत की बहुत बड़ी उपलब्धि है। अब इसका फल भारत को कहाँ मिलेगा? पहली बात तो ये कि आप देखिए ये कितना सनसनी मचा रहा है। द हिंदू में इस मिसाइल के परीक्षण को, इस अभ्यास को छापा गया कि भारत ने अस्त्र शक्ति नाम का एक अभ्यास किया जिसमें चार टारगेट को एक साथ मारकर गिरा दिया। उसके बाद बिजनेस स्टैंडर्ड ने भी इस खबर को छापा जिसमें कहा कि आकाश मिसाइल को चार अलग-अलग टारगेट को मारकर गिराते हुए दिखलाया भारत ने एक बार में, और वो भी 25 किलोमीटर की रेंज में। फाइनेंशियल टाइम्स ने भी इसे कवर किया, डेक्कन हेराल्ड ने भी इसे कवर किया कि इन्होंने आकाश की कैपेबिलिटी को दिखलाया। मतलब ये एक चीज़ थी यूनिक। कहने को तो कई सारे देश कहते हैं हमारे भी मिसाइल डिफेंस सिस्टम में ये चीज़ें हैं, लेकिन एकदम से डेमोन्स्ट्रेट करके एकदम से सबके सामने लाकर दिखलाना वीडियो के जरिए, ऐसा कभी किसी ने नहीं किया है। अब इससे भारत को दो मदद मिलने वाली है। पहली मदद तो ये कि भारत की क्षमताओं से परिचित हो रहे हैं पाकिस्तान और चाइना, और उन्हें समझ में आ रहा है कि अगर उनके दिमाग में कहीं किसी कोने में ये बैठा है कि भारत एक कमजोर देश है, तो इस गलतफहमी से वो जितनी जल्दी निकल जाएं उतना बेहतर है। वहीं दूसरी तरफ भारत कई देशों को अपना ये आकाश मिसाइल डिफेंस सिस्टम बेच भी रहा है, बेचने के लिए बात भी कर रहा है। जैसे कि यूरेशियन टाइम्स की इस खबर को देख सकते हैं, कहा जा रहा है अर्मेनिया उन देशों में है जो भारत को ये ऑर्डर दे सकता है, और अब तो जब ये क्षमताएं साफ-साफ दिख रही हैं तो ये ऑर्डर मिलने के चांस और भी ज़्यादा बढ़ गए हैं। न सिर्फ अर्मेनिया बल्कि कहा जा रहा है कि फिलीपींस, जो चाइना का इस वक्त नंबर वन दुश्मन बना हुआ है, भारत के आकाश मिसाइल डिफेंस सिस्टम में इंटरेस्ट रख रहा है। तो जो दिखता है वो बिकता है। भारत यहाँ पर दिखलाकर अपनी ताकत समझा रहा है कि हमारी ताकत इतनी है, आप इसे खरीद सकते हो और ये हमारी असल क्षमता है। तो यहाँ पर भारत के लिए डबल यहाँ पर फायदा देखने को मिल रहा है। पर आपको बता दें, जैसा कि हमने कहा कि इन सब के बीच में भारत साल अंत होते होते और भी कई नई चीज़ें आती रहेंगी और अपडेट हम लोग लाते रहेंगे। पर उससे पहले ये जान लीजिए कि अचानक से हमारे जो पूर्व आर्मी चीफ थे उन्होंने ऐसा क्यों कहा? जनरल मनोज मुकुंद नरवणे ने उन्होंने कहा कि 16 जून को शी जिनपिंग एक कभी नहीं भूलेगा, इस दिन को भूलना उसके लिए सबसे बड़ी दिक्कत होगी। अब ऐसा कहने का क्या मतलब है, तो आपको बता दें, पहली बात तो ये कि शी जिनपिंग चाइना के राष्ट्रपति का बर्थडे है, जन्मदिन है 16 जून, और 16 जून वो दिन है जिस दिन भारत ने ताबड़तोड़ कुटाई की थी गलवान घाटी में। अब आपको बता दें मुकुंद नरवणे ये बात क्यों कह रहे हैं। मुकुंद नरवणे का कहना है कि चूंकि ये वो दिन है जिस दिन चाइना को 20 सालों में पहली बार इतनी मौत और इतनी बड़ी हार देखने को मिली। और संयोग देखिए, जिस दिन ये सारा कुछ हो रहा था उस दिन शी जिनपिंग का बर्थडे था, यानी कि जन्मदिन था। और मुकुंद नरवणे ने जो चीज़ें कही उससे एक चीज़ तो साफ हो जाती है कि गलवान घाटी को लेकर जो छिपाने की कोशिश करता है चाइना, आंकड़ों को सही सही नहीं बताता है। यहाँ पर चाइना को बड़ा नुकसान हुआ था। दूसरी बात मुकुंद नरवणे ने यह भी कह दी कि मेरे भी कार्यकाल का ये सबसे बड़ा दुखद क्षण था, क्योंकि इस दिन हमारे 20 सैनिक शहीद हुए थे। खैर, भारत के द्वारा ये साफ कर देना ये दर्शाता है कि उस समय चाइना को एक बेहद बड़ा नुकसान हुआ था। खैर, वैसे आपको क्या लगता है, भारत आने वाले दिनों में और भी कई चीजें दुनिया को दिखलाने वाला है? कमेंट कर अपनी राय जरूर बताएं। जल्द मिलते हैं अगले वीडियो में नई खबर के साथ।